हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों का स्वागत है Study करो यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड्स, यदि आप लोग कक्षा ग्यारहवीं के विद्यार्थी हैं तो आप लोगों का जो पेपर होने वाला है भौतिक शास्त्र यानी फिजिक्स का पेपर, तो उसके लिए बहुत से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ, महत्वपूर्ण प्रश्न, सिलेक्टेड क्वेश्चन आप लोगों के पेपर के लिए। ओके, तो फ्रेंड्स इस वीडियो में मैं आप लोगों को जितने भी क्वेश्चन बताऊंगा उन सभी क्वेश्चंस को आप लोगों को अच्छी तरह से तैयार कर लेने हैं। ओके, क्योंकि इनमें से अधिकांश क्वेश्चन आपके पेपर में ज़रूर फंसेंगे, ये मैं आप लोगों को पहले से ही बताए दे रहा हूँ। ओके, तो आप लोग इन सभी क्वेश्चन को तैयार कर लीजिएगा। बाकी इसके अलावा भी और जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उनको भी आप लोग तैयार किए रहना। बाकी जो क्वेश्चन मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ उन सभी को आप लोगों को हर हालत में तैयार कर लेना है। तो सिलेक्टेड क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो देख सकते हैं आप लोग, महत्वपूर्ण क्वेश्चन मैं आप लोग बताऊंगा, तो आप लोग वीडियो को देख लीजिए अच्छी तरह से, और आप लोग चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। ओके, दो काम आप लोग पहले ही कर दीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे आप लोगों की जो मेन क्वेश्चन आते हैं। ओके, तो जो आप लोगों का पहला क्वेश्चन बनता है, कार्य ऊर्जा प्रमेय लिखिए। दोस्तों बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, और हर बार के एग्जाम में, चाहे वो त्रिमासिक परीक्षा हो, अर्धवार्षिक परीक्षा हो, चाहे आपके, चाहे वो आपकी वार्षिक परीक्षा हो, ये क्वेश्चन तो पूछा ही जाएगा। ओके, तो कार्य ऊर्जा प्रमेय लिखिए, ये क्वेश्चन मैं आप लोगों को बता रहा हूँ हंड्रेड परसेंट आप पेपर में पूछा जाएगा। इसके बाद है प्रत्यास्थ स्थितिज ऊर्जा की परिभाषा लिखिए। ओके, इसके बाद आप लोगों का अगला क्वेश्चन जो है कोणीय संवेग संरक्षण का नियम लिखिए। ये भी दोस्तों बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, वैसे सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ओके, सभी को आप लोगों को तैयार कर लेना है, एक भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है। इसके बाद है सदिशों के सदिश गुणनफल के कोई दो गुण लिखिए। इसके बाद है अप्रत्यास्थ संघट्ट क्या होता है। इसके बाद है आप लोगों का नेक्स्ट क्वेश्चन जो है कि किसी पिंड का जड़त्व आघूर्ण किन किन कारणों पर निर्भर करता है। इसके बाद है घूर्णन गति में जड़त्व आघूर्ण के भौतिक महत्व को स्पष्ट कीजिए। इसके बाद है पलायन वेग मतलब पलायन चाल किसे कहते हैं। इसके बाद है आप लोगों का भारहीनता किसे कहते हैं। इसके बाद है बर्नौली का प्रमेय लिखिए, यानी बर्नौली प्रमेय आप लोग को लिखना है, पूरा सिद्ध करना है। ओके, तो ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इसके बाद आप लोगों का जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी स्प्रिंग को खींचने या दबाने पर संचित स्थितिज ऊर्जा के लिए सूत्र स्थापित कीजिए। ओके, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है सिद्ध कीजिए कि मुक्त रूप से गिरती किसी वस्तु की कुल यांत्रिक ऊर्जा अचर रहती है। इसके बाद आप लोगों का अगला प्रश्न है कोणीय संवेग और बल आघूर्ण में संबंध स्थापित कीजिए। इसके बाद आप लोगों का अगला प्रश्न देखते हैं किसी बाह्य बल का प्रभाव न हो तो द्रव बूंद की आकृति सदैव गोल होती है, कारण स्पष्ट कीजिए। इसके बाद अगला प्रश्न है, विमीय विश्लेषण के उपयोग लिखिए। इसके बाद है, विमीय विश्लेषण की सीमाएं लिखिए। इसके बाद अगला प्रश्न है आप लोगों का, सदिशों के योग संबंधी त्रिभुज का नियम लिखिए। इसके बाद है, ऊर्जा संरक्षण का नियम लिखिए। इसके बाद है, धारा रेखीय प्रभाव एवं प्रक्षुब्ध प्रवाह प्रवाह में कोई दो अंतर लिखिए। ओके, इसके बाद है आप लोगों का, सिद्ध कीजिए कि मूल बिंदु से थीटा पर फेंके गए प्रक्षेप के लिए प्रक्षेप कोण का मान लिखिए। इसके बाद आप लोगों का, कृत्रिम उपग्रह किसे कहते हैं, इसकी कक्षीय चाल एवं संपूर्ण ऊर्जा के लिए सूत्र स्थापित कीजिए। ओके, तो ये हो गए आप लोगों के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ओके, जो कि आप लोगों के आते हैं। अब देखते हैं फ्रेंड्स आप लोगों के important objective type question. Okay, तो चलिए देखते हैं। इसके बाद है एक वाक्य में उत्तर दीजिए। अब दोस्तों जो ये क्वेश्चन है ये सिर्फ एक वाक्य में उत्तर दीजिए, इस टाइप के क्वेश्चन भर में नहीं आएंगे। ये आपके ऑब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है और ये आपके रिक्त स्थानों की पूर्ति में पूछा जा सकता है और ये आपकी सही जोड़ी में भी पूछा जा सकता है। ओके, बाकी मैं आप लोग के लिए लिखा हूँ कि एक वाक्य में उत्तर दीजिए इस टाइप क्वेश्चन के लिए, ताकि आप लोगों से पूरा क्वेश्चन का आंसर बने। ओके, इसलिए मैं इन सभी क्वेश्चन को एक ही कैटेगरी में रख दिया हूँ। ओके, तो पहला क्वेश्चन जो है कि बल का विमीय सूत्र लिखिए। तो बल का विमीय सूत्र आप लोगों को अच्छी तरह से याद कर लेना है, मतलब आप लोगों से लिखते बनना चाहिए। इसके बाद है हाइड्रोलिक मशीन किस सिद्धांत पर कार्य करती है, तो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इसके बाद है स्प्रिंग का मतलब स्प्रिंग नियतांक का मात्रक लिखिए। इसके बाद है जब बल और विस्थापन के मध्य अधिक कोण हो तो कार्य की प्रकृति कैसी होगी। इसके बाद अगला क्वेश्चन, ध्रुवीय उपग्रह की पृथ्वी तल से ऊंचाई लगभग कितनी होती है। इसके बाद है किसी सदिश एक ही दिशा में एकांक सदिश लिखिए। इसके बाद है कार्य करने की दर को क्या कहते हैं। इसके बाद है तुल्यकालीन उपग्रह का आवर्तकाल कितना होता है। इसके बाद है एकांक क्षेत्रफल पर कार्य करने वाले प्रत्यानयन बल को क्या कहते हैं। इसके बाद है आप लोगों का नेक्स्ट क्वेश्चन, घूर्णन गति एवं स्थानांतरण गति के संयोजन को कौन सी गति कहते हैं। इसके बाद है आप लोगों का नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बंद पथ में संरक्षी बल द्वारा किया गया कार्य कितना होता है। ओके, इसके बाद हम लोग देखते हैं आप लोगों का अगला प्रश्न। इसके बाद अगला प्रश्न है आप लोगों का, संख्या जीरो दशमलव जीरो एक तीन जीरो जीरो में सार्थक अंकों की संख्या कितनी है। ओके, आप लोग बताना है। इसके बाद है अधिकतम दूरी तक प्रक्षेपित करने हेतु प्रक्षेप कोण कितना होना चाहिए। इसके बाद है आप लोगों का अगला क्वेश्चन जो है कि एक मिनट फ्रेंड्स, इसके बाद है आप लोग का प्रत्यास्थ संघट्ट में क्या संरक्षित रहता है। इसके बाद है बल आघूर्ण का मात्रक लिखिए, जड़त्व आघूर्ण का मात्रक लिखिए, कोणीय संवेग का मात्रक लिखिए, गुरुत्व विभव का मात्रक लिखिए। तो इस टाइप क्वेश्चन दोस्तों बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण। इसके बाद है गतिज ऊर्जा का मात्रक लिखिए, कार्य का भी सूत्र लिखिए। इसके बाद है आप लोग का एक प्रकाश वर्ष दूरी को प्रभावित कीजिए। इसके बाद है यदि कोई मशीन एक मिनट में 300 जूल कार्य करती है तो उसकी शक्ति बताइए। तो ये हो गए आप लोगों के सभी महत्वपूर्ण प्रश्न। मैं आप लोगों को आप लोगों के पेपर से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो मैं आप लोग बता दिया हूँ। आप लोग इन सभी क्वेश्चन को ज़रूर तैयार कर लीजिएगा दोस्तों, ओके, ताकि आप लोगों से पेपर अच्छा जाए, क्योंकि दोस्तों ये सभी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ओके, सिलेक्टेड सिलेक्टेड क्वेश्चन है, तो आप लोग इनको ज़रूर से ज़रूर तैयार कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूँ आप सभी से अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।